सपा का राज्य सम्मेलन 28 और राष्ट्रीय सम्मेलन 29 को लखनऊ में होगा दो दिवसीय सम्मेलन। समाजवादी पार्टी ने राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं प्रदेश अध्यक्ष के पद को छोड़कर अन्य सभी कमेटियाँ भंग कर दी हैं। पार्टी सदस्यता अभियान चला रही है। करीब 50 विधानसभा क्षेत्र से सदस्यता अभियान से जुड़ी रसीद प्रदेश कार्यालय में जमा हो गई है। सपा का राज्य सम्मेलन 28 और राष्ट्रीय सम्मेलन 29 सितंबर को लखनऊ में होगा। यह पार्टी का ग्यारहवां सम्मेलन होगा। इस दो दिवसीय सम्मेलन में कई अहम फैसले लिए जाएँगे। राष्ट्रीय और प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव भी होगा। इस दौरान भाजपा निशाने पर रहेगी। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं प्रदेश अध्यक्ष के पद को छोड़कर अन्य सभी कमेटियाँ भंग कर दी गई हैं। पार्टी सदस्यता अभियान चला रही है। करीब 50 विधानसभा क्षेत्र से सदस्यता अभियान से जुड़ी रसीद प्रदेश कार्यालय में जमा हो गई है। अन्य नेताओं को भी जल्द से जल्द सदस्यता संबंधी रसीद जमा करने का निर्देश दिया गया है। बृहस्पतिवार को पार्टी की ओर से राज्य और राष्ट्रीय सम्मेलन की तिथि भी तय कर दी गई है। इस दो दिवसीय सम्मेलन में देश प्रदेश की राजनीतिक आर्थिक स्थिति पर प्रस्ताव पारित किया जाएगा। सम्मेलन में समाजवादी पार्टी की अपनी भूमिका की दिशा भी सुनिश्चित होगी। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सम्मेलन की तिथि की घोषणा करते हुए कहा कि जिस तरह से भाजपा ने राजनीतिक एवं आर्थिक संकट पैदा किया है, लोकतांत्रिक व्यवस्था के साथ खिलवाड़ किया है, उससे निपटने के लिए इन सम्मेलनों में पार्टी की कारगर भूमिका के बारे में चर्चा होगी। सन 2024 में होने वाले लोकसभा चुनावों में पार्टी की रणनीति पर भी गहन चर्चा होगी। राज्य एवं राष्ट्रीय सम्मेलन में लोकतांत्रिक संस्थाओं को भाजपा द्वारा कमज़ोर किए जाने, अर्थव्यवस्था में भारी गिरावट, राजनीतिक दल बदल को बढ़ावा देने तथा सामाजिक सद्भाव को खतरे में डालने पर भी विशेष चर्चा होगी। उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति, शिक्षा, स्वास्थ्य क्षेत्र की बदहाली, बढ़ते भ्रष्टाचार और किसानों, नौजवानों के साथ धोखा आदि मसलों पर राजनीतिक, आर्थिक प्रस्तावों में प्रकाश डाला जाएगा। राष्ट्रीय एवं प्रदेश अध्यक्ष का होगा चुनाव। समाजवादी पार्टी के इस सम्मेलन में सपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव होगा। इस दौरान पार्टी के सक्रिय सदस्यों से ही सम्मेलन के प्रतिनिधि चुने जाएँगे। राष्ट्रीय एवं राज्य स्तर के संगठनात्मक चुनाव कराने की ज़िम्मेदारी राष्ट्रीय प्रमुख महासचिव प्रोफेसर रामगोपाल यादव को सौंपी गई है।